Hello friends, welcome welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल AR SQUAD के tricks and cheat codes के 819th episode में, और उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। स्टूडेंट्स, अगर आपका JEE Main में स्कोर 60, 70, 80, 90, 100 इस रेंज में अटकता है, अगर आपको अपने स्कोर को इंक्रीज करना है 170, 180 इस रेंज में लेकर के जाना है जिससे कि आपका 98, 99 परसेंटाइल और एनआईटीज आपके जो सिक्योर हो पाए, और अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि ये चीज़ किस तरीके से कम टाइम में हो सकता है, तो आपको यहाँ पर टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। आप एनरोल कर लो जल्दी से हमारे JEE Main 2024 के Exclusive Tricks कोर्स में। इस कोर्स के थ्रू मैं आपको सिखाऊंगा सारे के सारे tricks, logical and scientific tricks, किस तरीके से आपको एग्जाम टाइम सिनेरियो में उन ट्रिक्स को अप्लाई करना है, किस तरीके से JEE Main के पेपर्स में वो ट्रिक्स लगते हैं, on spot exam time scenario में आपको किस तरीके से ट्रिक्स लगाना है, पूरा का पूरा माइंडसेट डेवलपमेंट आपका होगा। एक स्ट्रक्चर्ड कोर्स है 10 घंटे का, और इस 10 घंटे के कोर्स में आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में भी बेनिफिट मिलेगा और सेकंड अटेम्प्ट में भी जो है बेनिफिट मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, सारी डिटेल्स आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो और जाकर के एनरोल कर सकते हो। कोई भी क्वेरीज हो तो आप हमारी टीम को WhatsApp करके उनसे अपने क्वेरीज को सॉल्व करवाने के बाद में आप इस कोर्स के अंदर में एनरोल कर सकते हो। लेकिन एनरोल जरूर से कर लेना, क्योंकि ये कोर्स आपका गेम चेंज कर देगा, आपके JEE Main 2024 में आपको सक्सेसफुल बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। तो देखो यार, यहाँ पे मैंने आपके सामने क्वेश्चंस लिया है करंट इलेक्ट्रिसिटी के चैप्टर से। एपिसोड नंबर 818 आप लोगों को याद होगा, मैंने करंट इलेक्ट्रिसिटी का लिया था। अभी 819 में मैं आपको करंट इलेक्ट्रिसिटी के कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे कराने वाला हूँ, tukkatricks दिखाने वाला हूँ। आप देख सकते हो कुछ क्वेश्चंस 2022 के, कुछ क्वेश्चंस 2023 के, ठीक है, और कुछ 2021 के। काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इस कंसेप्ट पे जो है, जो मैं अभी आपको सिखाऊंगा, इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस जो है बनते हैं। पिछले कुछ एपिसोड में भी बताया, आगे भी बताऊंगा, अभी भी बता रहा हूँ आपको, ठीक है। सो सिंपल सा कंसेप्ट हमारे पास में एक तो ये होता है, आप हमेशा ध्यान रखना कि अगर हमारे पास में दो रेजिस्टेंसेज हैं पैरेलल में, इसको एकदम अच्छे से याद रखना, इससे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके ट्रिक से सॉल्व हो जाएंगे। अगर दो रेजिस्टेंस है आर वन और are to late से, ठीक है, आर वन की वैल्यू मान लो 2 ओम है, are to की वैल्यू मान लो 3 ओम है, और ये आपके पैरेलल में, तो पैरेलल में जो भी आर इक्विवेलेंट होगा वो इन दोनों के छोटे वैल्यू से भी छोटा होगा, मतलब आर इक्विवेलेंट की वैल्यू लेस देन 2 ओम आएगी फॉर श्योर। क्लियर है? मतलब कि दो रेजिस्टेंस अगर पैरेलल हो तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस दोनों में से जो छोटा वाला है उससे भी छोटा आता है फॉर श्योर। कितना आता है वो कैलकुलेशन करते हैं, बट छोटा आता है फॉर श्योर। और अगर सीरीज में होगा मान लो आर वन are to, तो आपको पता है आर इक्विवेलेंट जो होगा वो आर वन are to में से जो बड़ा होगा उससे भी बड़ा होगा, क्योंकि आर वन प्लस are to किया जाता है, ठीक है। तो पैरेलल में सबसे छोटे वाले से भी छोटा होगा इक्विवेलेंट, और सीरीज में सबसे बड़े वाले से भी बड़ा होगा फॉर श्योर। इस कंसेप्ट के बेस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपके जो है उड़ जाते हैं। देखो जैसे आप देखो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखो 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है, पहले 2021 का आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे, देखना the equivalent resistance of the given circuit, ये JEE Main में आया हुआ क्वेश्चन है, एपिसोड नंबर 819 है, प्लेलिस्ट अपडेट हो गई है, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आपको JEE Main की प्लेलिस्ट जो है आपके, अ, original tricks and cheat codes की जो प्लेलिस्ट है सब कुछ अपडेट हो गया है, सारे, अ, कोर्सेज के जो रजिस्ट्रेशन लिंक्स है वो सारे डिस्क्रिप्शन में आपके अपडेट हो चुके हैं, आप जाकर के चेकआउट कर सकते हो। लाइन से आप सीरीज को फॉलो करो, काफी ज्यादा आपको मजा आएगा। तो यहाँ पे 2021 के JEE Main के पेपर में आया, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस पूछा है ए और बी में। आप सिंपल सा चीज सोचो, ये हमारे पास में यहाँ पर 3 है, है ना, यहाँ पर हमारे पास में क्या है 3 है, अब ये जो भी पूरी कहानी आएगी, ये जो भी पूरी कहानी आएगी, ये 3 है तो ये जो भी पूरी कहानी आएगी वो इस 3 के साथ पैरेलल में होगा, यस और नो। तो हमारा इक्विवेलेंट स्ट्रक्चर क्या आएगा, ए बी, ये 3 ओम यहाँ पे, और ये पूरी कहानी को मैं एक्स बोल देता हूँ। ये पूरी कहानी जिसमें ये भी है, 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 इस 3 को भी ले लिया मैंने। इस पूरी कहानी की जो भी वैल्यू आएगी एक्स, वो इस 3 के साथ में पैरेलल होगा फॉर श्योर, है ना। तो इसका मतलब जो आंसर आएगा वो 3 से छोटा आएगा, क्योंकि 3 और एक्स पैरेलल में है, ठीक है। 3 से तो छोटा आएगा ही फॉर श्योर, और अगर एक्स की वैल्यू 3 से भी छोटी हुई तो उससे भी छोटा आएगा, तो आंसर 3 से छोटा आना चाहिए। अब आप देखो ऑप्शंस आपके सारे एलिमिनेट हो गए, 0 होगा नहीं, कुछ तो वैल्यू आई गई तो एलिमिनेट हो गया, 3 होगा नहीं, 3 से छोटा चाहिए, नाइन बाई टू थ्री से बड़ा है, 4.5 कट गया, एक ही ऑप्शन बचा आपका 1। तो विदाउट सॉल्विंग द क्वेश्चन आपने क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अब इतना आप टाइम थोड़ी आप सॉल्व करते रहोगे, five plus two seven, seven और टू को आप जो है पैरेलल में लोगे, इतना टाइम नहीं है। आप AR SQUAD के स्टूडेंट हो, आपको स्मार्ट बनना है, ठीक है ना, आप ट्रिक्स एंड चीट कोड सीख रहे हो, तो इस तरीके से कर सकते हो। और क्या कर सकते थे, इन दोनों को पहले पैरेलल में ले लेते, 1.5 आता, फिर 1.5 के साथ जो भी आएगा तो 1.5 से छोटा ही होगा, तो आंसर 1, वो भी कर सकते थे, बट यहाँ पे 3 से ही काम चल गया, समझ गए। ये दोनों तो पैरेलल में है 1.5, बाकी जो भी कहानी है उसको एक्स ले सकते थे, 1.5 के साथ पैरेलल दिखा सकते थे, whatever way you can do. Second question को आप देखो क्या कह रहा है, if you are provided with a set of resistance 2, 4 and 6 and 8 ohm, connect these so as to obtain equivalent 46 by 3। तो इसको आप तुक्का से कैसे सॉल्व करोगे, फट से कैसे सॉल्व करोगे, इतना टाइम नहीं हमारे पास ये छोटे छोटे क्वेश्चन के लिए। एग्जाम में आपको बड़े क्वेश्चंस में दिमाग लगाना है। 46 बाई 3 का अप्रॉक्स वैल्यू कितना आप देख लो, 15 पॉइंट समथिंग, बस इतना ध्यान रखो। अब क्या है आपके पास में, आप देखो, आप बना लो, ठीक है ना, आप केसेस बना लो। मैं यहाँ पे 4 डब्बा ले लेता हूँ, एक ए के लिए, एक बी के लिए, एक सी के लिए, एक डी के लिए। सिंपल, 4 एंड 6 क्या है, पैरेलल में है, ठीक है, <clears throat> 4 एंड 6 क्या है, पैरेलल में है, तो ये क्या हो जाएगा 4 ओम, और ये क्या हो जाएगा 6 ओम, और ये क्या है पैरेलल में है with 2 and 8 in series, with 2 ohm series में और 8 ओम सीरीज में। ये हमारे पास में ए का डायग्राम बन गया। बी का डायग्राम बनाओ, 6 एंड 8 पैरेलल में है, 6 और 8 आपका पैरेलल में है with 2 and 4 in series, with 2 ohm and 4 ohm in series, समझ गए। अब सी का डायग्राम बनाओ, बहुत सिंपल है। यहां पर क्या है, 2 और 6 पैरेलल में है, 2 ओम और 6 ओम पैरेलल में है with 4 and 8 in series, with 4 and 8 in series. और लास्ट वाला क्या है, 2 और 4 पैरेलल में है, 2 ओम और 4 ओम पैरेलल में है with 6 and 8 in series, with 6 and 8 ohm in series. अब आप एक सिंपल सा बात बताओ, चुटकी में आप मेरे को उड़ाना है इस क्वेश्चन को फट से।
ये 8 और 10 को तो मिला के मैं 8 और 2 को मिला के मैं 10 बोल देता हूँ, समझ गए। ये 4 और 2 को मिला के मैं 6 बोल देता हूँ, ये 8 और 4 को मिला के मैं 12 बोल देता हूँ, या 8 और 6 मिला के मैं 14 बोल देता हूँ, ठीक है, बोल सकता हूँ सीरीज में। अब देखो मेरे को चाहिए क्या, 15 से थोड़ा सा ज्यादा, 4 और 6 पैरेलल में है, तो पैरेलल में क्या होगा, इसका इक्विवेलेंट 4 से भी छोटा आएगा ऊपर वाले कंसेप्ट के अकॉर्डिंग। तो 10 को अगर मैं ऐड करूंगा 4 से भी छोटे वैल्यू से, क्या वो 15 से बड़ा आएगा? कतई नहीं आएगा। तो पहला ऑप्शन कट गया, सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है यार। दूसरा आप देखो 6 का एडिशन होगा किसके साथ, 8 और 6 में से छोटा 6 है, 6 से भी छोटा आएगा, तो 6 का एडिशन अगर मैं 6 के छोटे नंबर से करूं तो क्या वो 15 पहुंचेगा? कतई नहीं पहुंचेगा। काटो इसको ससुरे को। यहां अगर आप देखो 12 का एडिशन आपका होगा, 6 और 2 में से छोटा कौन है, 2, 2 से भी छोटा आएगा इक्विवेलेंट। तो अगर मैं 12 का एडिशन करूं 2 से छोटे नंबर से तो क्या वो 15 आएगा? घंटा, काटो इसको। अब अगर मैं यहाँ पे देखूं 14 और 14 का एडिशन मैं करूं 4 और 2 में से 2 से भी छोटा, 1 पॉइंट समथिंग हो सकता है, तो 14 प्लस 1 पॉइंट समथिंग 15 पॉइंट समथिंग हो सकता है। तो ये हमारे पास में आंसर निकल करके आ जाएगा। मजा आया ना यार, सच बताना मजा आया कि नहीं? देखो यार ये जो कोर्सेज है ना, Exclusive Tricks Courses, उसमें बस फर्क क्या होता है कि आपको एक तो लेटेस्ट क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं 2023 के, और क्या आपको मिलता है उसमें जब एग्जाम टाइम स्टार्ट, जैसे अभी क्या आपको ऐसा लगेगा कि सर आपने तो पहले से क्वेश्चन लेकर के रखा था, तो आपने तो पहले ही घर में सोच लिया ट्रिक, इंस्टेंटली कैसे आपको ट्रिक लगाना है ये Exclusive Tricks Courses में पता लगता है। नेगेटिव मार्किंग को कैसे टैकल करना है ये Exclusive Tricks Courses में पता लगता है। स्ट्रक्चर्ड कोर्स, बच्चों के पास टाइम बहुत कम होता है, यूट्यूब पे कितने एपिसोड्स देखेंगे, तो स्ट्रक्चर्ड, ठीक है, 8-10 घंटे के अंदर में कैसे सारे ट्रिक्स भी सीखने हैं, 2023 के सारे पेपर्स भी कवर कर लो, आपको वैरायटी भी समझ आ जाए, tricks and cheat codes कितने टाइप के होते हैं वो सारी चीजें भी समझ में आ जाए, माइंडसेट भी डेवलप हो जाए, आप किसी भी तरीके से मिसगाइड ना हो, नेगेटिव में ना चले जाओ, पॉजिटिव अप्रोच के साथ में साइंटिफिक स्टडी टेक्निक्स क्या है कम टाइम में पढ़ने के लिए, मेरी सारी सीक्रेट्स, ये सारी चीजें स्ट्रक्चर्ड वे में आपको कोर्स के अंदर मिलती है। कई, कई बार बच्चे बोलते हैं सर कोर्स अफोर्ड नहीं कर सकते, तो कोई बात नहीं, आप यूट्यूब की फ्री प्लेलिस्ट को फॉलो करो, यहाँ पर भी तो आप ट्रिक्स सीख रहे हो ना। अगर आप में डिसिप्लिन होगा, डेडिकेशन होगा, तो आप यहाँ से भी बहुत सारी चीजें जो है सीख लोगे। जैसे कि ये सारे आपको मैं डेली यहाँ पर एपिसोड्स दिखा रहा हूँ, इस तरीके की ट्रिक्स मैं आपको यहाँ पर समझा रहा हूँ। अब जैसे इस क्वेश्चन को आप देखो, <clears throat> what will be the most suitable combination of the three resistances 2, 4 and 6 so that 22 by 3 is equivalent resistance combination. अब ये आया था 2021 में, है ना, तो अब ये क्या आया हमारे पास में 2022 में आया। अब यहां पर क्या होगा आप देखो, <coughs> इसमें 22 बाई 3 को आप अप्रोक्सीमेटली कर लो 7 पॉइंट समथिंग, सेम चीज है वापस से, सेम चीज है वापस से, सेम चीज है। आप यहां पर क्या करो, 4 बॉक्सेस बना लो, एकदम सेम चीज है वापस से, चुटकी में आपको सॉल्व करना है, विदाउट सॉल्विंग आपको सॉल्व करना है। ए और सी क्या पैरेलल में, तो 2 और 6 पैरेलल में हो जाएगा, 2 और 6 पैरेलल में हो जाएगा विथ बी इन सीरीज, मतलब कि 4 ओम, 2 ओम, 6 ओम। क्लियर है। बी में आप देखो ए और बी पैरेलल में है, ए और बी पैरेलल में है, ए और बी पैरेलल में है तो ये 2 ओम और 4 ओम पैरेलल में है और सीरीज सी के साथ में, मतलब कि 6 के साथ में है, ठीक है। फिर हमारे पास में क्या है, series combination of A and C connected in parallel with B. A और सी का सीरीज कॉम्बिनेशन मतलब कि 2 और 6 का सीरीज कॉम्बिनेशन है, ठीक है। और ये क्या है हमारे पास में, पैरेलल विद बी है, ये पैरेलल विद बी है इस तरीके से 4 ओम, कुछ इस तरीके से हो गया। फिर series combination of B and C connected in series with A, तो ये तो यार तीनों ही सीरीज में हो गया ना। Series combination of B and C मतलब कि 4 और 6 और ये फिर सीरीज में हो गया ए के साथ में, मतलब ये तीनों ही सीरीज में हो गया, ठीक है। अब देखो चुटकी में कैसे आंसर आएगा। हमको चाहिए 7 पॉइंट समथिंग, ये तो समझ में ही आ रहा है, सारे ऐड हो गए, 12 हो गया, कट गया ये तो, ठीक है। अब आप देखो इस, इस ऑप्शन को, ए ऑप्शन को, 4 है आपके पास में, 6 और 2 में पैरेलल है तो 2 से भी कम आएगा पैरेलल का इक्विवेलेंट, तो 4 का एडिशन होगा कोई एक ऐसे नंबर से जो 2 से भी कम है। क्या वो 7 से ज्यादा आएगा? नहीं आएगा, तो ऑप्शन है आपका एलिमिनेट हो गया, डी वैसे ही एलिमिनेट है। यहां आप देखो 2 और 4 है, 6 का एडिशन कोई ऐसे नंबर से होगा जो 2 से भी छोटा है, क्या वो 7 पॉइंट समथिंग आ सकता है? बिल्कुल आ सकता है, तो ऑप्शन बी पॉसिबल है। सी ऑप्शन में आप देखो ये 6 है, ये 2 है, 8 हो जाएगा, 8 और 4 पैरेलल में है तो आंसर 4 से भी छोटा आएगा, तो सी पॉसिबल नहीं है, सिर्फ एक ही ऑप्शन पॉसिबल है, ऑप्शन बी। क्या आपको बात समझ में आ रही है? यस और नो, है ना? कमाल की चीज है, कमाल की ट्रिक्स मैं आपको सिखा रहा हूँ, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखो यहाँ पर, लास्ट क्वेश्चन JEE Main 2023 का है। इसमें क्या है, हम एक ऑप्शन ही एलिमिनेट कर पाएंगे। कैसे? देखो ये 1 और 1 है 2, समझ गए, ये 1.5 और 0.5 है 2। अब 2 और 2 पैरेलल में है, मतलब कि हो गए 1, तो इसका और इसका जो रिजल्टेंट है वो तो है 1। उसके बाद में राम कहानी बहुत लंबी है, 12 पैरेलल में है, 6 पैरेलल में है, ये बीच की सारी चीजें हैं जो आएंगी पैरेलल में, तो जो भी होगा इसका आंसर लेस देन 1 तो होगा फॉर श्योर, है ना, क्योंकि ये 1.5 और 0.5 2 था और ये 1 और 1 2 था, इन दोनों को ही खाली पैरेलल ले लूं मैं, इसको और इसको, तो 1 आ गया। अब बाकी सारी चीजें भी पैरेलल में आएंगी तो वैल्यू और छोटी होती चली जाएंगी उसी कंसेप्ट से, लेकिन आंसर 1 से छोटा होगा। आप देखो 3/2 जो है ना वो 1 से बड़ा है, तो आप इसको काट दो, बचे इन तीन, इन तीन में आप तुक्का मार सकते हो, 1/2 भी मार सकते हो, 1/3 भी, 2/3 भी, बट बेस्ट ऑप्शन क्या है तुक्का मारने का, 2/3 है। क्यों? क्योंकि ऑप्शंस में 2/3 और 3/2 दोनों दिए हुए हैं। कभी भी आपको रेसिप्रोकल ऑप्शंस दिखें, है ना, कभी भी आपको इस पैटर्न में दिखता है, मान लो y x one by x z, कभी भी आपको इस पैटर्न में दिखता है x और वन बाई एक्स दोनों, जैसे कि यहाँ पे 2/3 और 3/2 दोनों दिख रहा है, तो ऐसे केसेस में उन दोनों में आंसर होने के चांसेस थोड़े से ज्यादा होते हैं, क्योंकि टीचर भी ऑप्शन उसी तरीके से बनाता है ना कि आपको कंफ्यूज कर सके थोड़ा सा। तो यहाँ पर बेस्ट पॉसिबल तुक्का क्या है, ऑप्शन बी, और ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है सॉल्व करने के बाद में। तो एक ऑप्शन भी आपने एलिमिनेट किया, आपकी प्रोबेबिलिटी 1/3 हो गई अब सही होने की, जो कि पहले 1/4 थी तुक्का में। अब 1/3 में से आपने एक लॉजिक ढूंढ करके आपने तुक्का मारा, तो अब आपकी ऑलमोस्ट जो प्रोबेबिलिटी है ना 50-50 पूरे चांसेस है कि आपका एक क्वेश्चन अब यहाँ पे सही होगा। सही होने के 4 नंबर, गलत होने के 1 नंबर। जब भी आपका रिटर्न काफी ज्यादा हो है ना आपके नेगेटिव मार्किंग से, और आपको दिख रहा हो कि 50-50 पॉसिबिलिटी तो है सही होने का, वहां आपको रिस्क ले लेना चाहिए। क्योंकि अगर आप मान लो 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो, 5 सही होते हैं, 5 गलत होते हैं, जो 5 सही होंगे उसके आपको 20 नंबर मिलेंगे, और जो 5 गलत होंगे उसके माइनस फाइव होंगे। नेट स्कोर आपका क्या होगा, प्लस फिफ्टीन का, ठीक है। तो ये रिस्क मैनेजमेंट को भी आपको जो है समझना चाहिए। आप सारे बच्चों को मैं रिकमेंड करूंगा, अगर ये सारे tricks and cheat codes आपको पसंद आ रहे हैं, कंसेप्ट जो आपको समझ में आ रहा है, फील आ रहा है, मजा आ रहा है, तो आप इस सीरीज को फॉलो करो और साथ में आप Exclusive Tricks Course में एनरोल करो। Exclusive Tricks Course का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसमें आपको मॉक टेस्ट भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। तो एक कंप्लीट पैकेज है, स्ट्रक्चर ट्रिक्स, कम टाइम में लास्ट मोमेंट में बच्चे आते हैं चैनल के अंदर में, तो Exclusive Tricks Course बहुत ज्यादा रिकमेंडेड है, जिससे कि आप किसी भी तरीके से जो है मिसगाइड ना हो और सारी चीजों को स्ट्रक्चर्ड वे में सीख लो। चलो बाकी तो बस यही बात है। तो यार I hope आपको ये tricks and cheat codes की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और शेयर करना मत भूलना अपने बाकी सारे फ्रेंड्स के साथ में, ताकि वो भी इस प्लेटफॉर्म पर मजा उठा सके। बाकी तो बस बहुत बहुत धन्यवाद मेरे साथ इस वीडियो में जुड़ने के लिए। बने रहिए यार।